दोस्तों ये है करनाटका जो दक्षिन भारत के प्रमुक राज्यों में से एक है ये मुखे रूप से अपनी विरासत स्थलों, अपने वन्य जीव और राष्टे उद्यानों के लिए जाना जाता है वहीं आज के टाइम पे ये भारत के तेजी से उभरते राज्यों में से एक है जिसमें सबसे वड़ा योगदान यहां के विकास शील महानगरों का है तो आईए आज इस वीडियो में हम देखेंगे आबादी की दृष्टी से करनाट का राज्ये के कुछ टॉप फाइव बेस्ट सिटीज के बारे में तो हमारी इस लिस्ट में नमबर पांच पर है बेल गावी सिटी जिसे बेल गाम के नाम से भी जाना जाता है ये नामानकित बेल गाम डिविजन और बेल गाम जिले का प्रशासनिक मुख्याले है जो 94 किलोमीटर स्क्वेर एरिया पर फैला हुआ एक खूब सूरत शहर है तथा बेल गावी अपने वेजेटेबल्स, फ्रूट्स, मीट और माइनिंग प्रोडक्शन का एक महत्वपून स्त्रोथ है यहां की अनुमानित जनसंख्या लगभग साथ लाख पच्चिस हजार निवासियों की है नमबर चार, मैंगलोर सिटी यह अरब सागर के तट पर स्थित करनाटका राज्य का एक मेजर कमर्शियल सेंटर है जहां पर हमारे भारत का नौवा सबसे बड़ा बंदरगा स्थित है वहीं मैंगलोर करनाटका राज्य का एक मात्रैसा शहर है जो ट्रांस्पोर्टेशन के चारों पहलूँ से जुड़ा हुआ है क्योंकि ये शहर, रेल, रोड, पोर्ट और एयरपोर्ट से अच्छी कनेक्टिविटी रखता है वहीं यहां की वर्तमान जनसंख्या तकरीबन 7,24,000 लोगों की है नमबर 3 हुबली धारवार वैसे तो ये दोनों अलग-अलग शहर हैं जिने करनाटका राज्य के ट्विन सिटी के रूप में जाना जाता है जहां हुबली को छोटा मुंबई कहा जाता है वहीं धारवार को विद्यानगरी, पेडानगरी, पेडानगरी और विद्याकाशी जैसे और भी कई नामों से जाना जाता है इन दोनों शहरों की संयुक्त जनसंख्या तकरीबन 11,37,000 लोगों की है वहीं इन दोनों शहरों के बीच BRTS यानि बस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम जैसी आधुनिक सोविधाय मौजूद है नमबर दो मैसूर सिटी ये चामुंडी हिल्स की तलहटी में स्थित एक बड़ा ही खुबसूरत शहर है जो आज के समय में अपने टूरिजम और यहां की उभरती IT इंडस्ट्रीज के लिए जाना जाता है जहां पर Infosys और Cisco जैसी बड़ी कंपनियों के उपस्थिती है तथा इन सब के अलावा स्वच्छता के मामले में भी मैसूर देश के कुछ चुनिंदा शहरों में से एक है जहां की अनुमानित जन संख्या लगभग 12,35,000 निवासियों की है और अखिर में जान लेते हैं नंबर एक के बारे में तो इस सूची में पहले स्थान पर है बैंगलूरू सिटी जिसे वर्तमान समय में भारत के सबसे बड़े IT हब के तौर पर जाना जाता है जो करनाटक राज्य की राजधानी होने के साथ साथ दुनिया के कुछ बहतरीन शेहरों में से एक है वहीं बैंगलूरू की वर्तमान जन संख्या तकरीबन सवा करोड लोगों की है जो करनाटका की कुल GDP में 43.65 प्रतिशत का योगदान देता है प्रतिशत